नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची में सेना भर्ती रैली 27 जुलाई से 10 अगस्त तक। रांची में 27 जुलाई से 10 अगस्त तक सेना भर्ती रैली का आयोजन होगा। इस आयोजन को लेकर गुरुवार को सदर अनुमंडल पदाधिकारी उत्कर्ष कुमार और अपर जिला दंडाधिकारी विधि व्यवस्था राजेश्वर नाथ आलोक की अध्यक्षता में बैठक की गई। इसमें रिक्रूटिंग रांची के निदेशक कर्नल भोला एवं अन्य पदाधिकारी उपस्थित रहे। इस मौके पर कर्नल विकास भोला ने कहा है कि जिले के युवाओं को सेना में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करना हमारा लक्ष्य है। ज़्यादा से ज़्यादा युवा सेना में भर्ती होकर अपना भविष्य बनाए, यह हमारी प्राथमिकता है। बैठक के दौरान कर्नल भोला ने कहा है कि एसडीओ और अपर जिला दंडाधिकारी से रैली के दौरान मौलिक सुविधा सहित अन्य जरूरी व्यवस्था उपलब्ध कराने की मांग की गई। इस पर जिला प्रशासन की तरफ से हर संभव सहयोग का आश्वासन दिया गया। बैठक के दौरान कर्नल विकास भोला ने रैली में भाग लेने वाले युवाओं को मौलिक सुविधाएं उपलब्ध कराने को कहा। इसके अलावा विधि व्यवस्था, ट्रैफिक व्यवस्था, रैली ग्राउंड में भर्ती स्थल की चौतरफा सुरक्षा, रैली स्थल ग्राउंड में सीजीआई सीट बैरिकेटिंग क्षेत्र, रैली ग्राउंड 1.6 किलोमीटर रन एरिया और निर्धारित विश्राम क्षेत्र के आसपास सुरक्षा व्यवस्था, यातायात प्रबंधन, मेडिकल कवर और रैली स्थल पर एम्बुलेंस के साथ मेडिकल टीम को तैनात करने को कहा गया है। भविष्य के पेयजल संकट को देखते हुए विशेष कार्य योजना बनाए मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि पेयजल लोगों के जीवन के सबसे अहम चीज है, इसके बिना जीवन जीना मुश्किल है, इसलिए विभागीय अफसर भविष्य में पेयजल संकट से बचने के लिए विशेष कार्य योजना बनाए। यह निर्देश सीएम ने गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की समीक्षा बैठक दौरान दी है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि पंचायत स्तर पर स्वीकृत नए नलकूपों की कार्य प्रगति में तेजी लाए, खराब पड़े नलकूपों की मरम्मती कार्य भी अवश्य कराए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि बरसात के मौसम में लोगों को शुद्ध पेयजल की समस्या किसी भी हाल में नहीं होनी चाहिए। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जल जीवन मिशन ग्रामीण के अंतर्गत छोटी बड़ी जितनी भी योजनाएं ली गई है, उन योजनाओं को निर्धारित समय सीमा के अंतर्गत अवश्य पूरा करें। सीएम चंपई ने रांची में गौतम मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का किया शिलान्यास। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन गुरुवार को गौतम मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का शिलान्यास किया है। मुख्यमंत्री के साथ कार्यक्रम में स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार, सीएम के प्रधान सचिव अविनाश कुमार और नगर विकास विभाग के सचिव अरवा राजकमल मौजूद रहे। अस्पताल के शिलान्यास कार्यक्रम में फाउंडेशन के निदेशक अजीत कुमार ने कहा है कि हम सभी मरीजों का इलाज यहाँ मुफ्त में करेंगे। मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम में कहा है कि इस तरह के मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल की बहुत ज़रूरत है। यहाँ के लोग इलाज के लिए राज्य से बाहर दिल्ली व चेन्नई जैसे बड़े बड़े शहर जाते हैं। आज के दिन में हॉस्पिटल बहुत ज़रूरी है। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अस्पताल की ज़रूरत पड़ती ही है। ये फ्री इलाज लोगों को करेंगे जो सराहनीय कदम है। सरकार हर तरह की सुरक्षा देने का काम करेगी।
हेमंत सोरेन समेत 12 की न्यायिक हिरासत अवधि 11 जुलाई तक बढ़ी। पीएमएलए कोर्ट ने बड़गाई अंचल के 8.46 एकड़ जमीन फर्जीवाड़ा मामले में राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत 12 की न्यायिक हिरासत अवधि 11 जुलाई तक बढ़ा दी है। इससे पूर्व जेल में बंद हेमंत सोरेन को गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अदालत के समक्ष पेश किया गया। पेशी के बाद अदालत ने हेमंत सोरेन एवं बड़गाई अंचल के निलंबित राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप प्रसाद, झामुमो नेता अंतु तिर्की, सद्दाम और अफसर अली, विपिन सिंह, प्रियरंजन सहाय, इरशाद अख्तर, शेखर कुशवाहा, हजारीबाग के कोर्ट कर्मी इरशाद और कोलकाता के रजिस्ट्रार ऑफ इंश्योरेंस के कर्मी तापस घोष और चौकीदार संजीत कुमार की न्यायिक हिरासत अवधि दो सप्ताह बढ़ा दी है। अगली पेशी 11 जुलाई को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही की जाएगी। हेमंत सोरेन एक फरवरी से न्यायिक हिरासत में हैं। हिमंत बिस्वा शर्मा 29 को आएँगे रांची, करेंगे समीक्षा। लोकसभा चुनाव में पाँच जनजातीय सीटों पर हार की समीक्षा प्रदेश चुनाव सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा शनिवार को करेंगे। शनिवार को असम के मुख्यमंत्री व झारखंड में विधानसभा चुनाव के सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा का दूसरा दौरा प्रस्तावित है। वह राज्य के पाँच जनजातीय आरक्षित सीटों पर भाजपा प्रत्याशी रहे नेताओं और प्रदेश के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक करेंगे। मध्य प्रदेश के फॉर्मूले पर पार्टी चुनाव में उतर रही है। इसी रणनीति के तहत जुलाई महीने में विधानसभा के उम्मीदवारों की पहली लिस्ट घोषित की जा सकती है। पार्टी सूत्रों के मुताबिक आरक्षित सीटों पर पहले पार्टी प्रत्याशियों की घोषणा की जा सकती है ताकि उन्हें तैयारी का पर्याप्त मौका मिले। मुख्यमंत्री बहन बेटी स्वावलंबन योजना पर लगेगी मुहर। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन के नेतृत्व में राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक शुक्रवार को होगी। इस दौरान कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लगेगी। मुख्यमंत्री बहन बेटी स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना का प्रस्ताव भी कैबिनेट में आ सकता है। यह महिला बाल विकास विभाग की योजना है। योजना के तहत राज्य की 25 वर्ष से लेकर 50 वर्ष के बीच की सभी वर्ग समुदाय की गरीब व जरूरतमंद महिलाओं को प्रति माह एक हजार रुपये आर्थिक सहायता दी जाएगी। कैबिनेट में परिवहन विभाग से जुड़ी मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना और गुड सेमेरिटन योजना में संशोधन का भी प्रस्ताव लिया जा सकता है। सीएम ग्राम गाड़ी योजना के तहत अभी नई गाड़ियों के गाँव में चलाने का निर्देश था। अब ग्रामीण इलाकों में चल रही पुरानी गाड़ियों को भी इस योजना से जोड़ा जा सकेगा। नियुक्ति की घोषणा चंपई सरकार की साजिश, बाबूलाल मरांडी। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने नियुक्ति की घोषणा पर राज्य सरकार को घेरा है। मरांडी ने कहा है कि राज्य के युवा बेरोजगार इस सरकार की नीति और नियत को समझ चुके हैं। पाँच लाख प्रति वर्ष नियुक्ति बेरोजगारी भत्ता का झांसा देकर सत्ता में आई राज्य सरकार ने बार बार युवाओं को ठगा है। बाबूलाल ने कहा है कि ये वही सरकार है जिसने अपने पहले पार्ट में नियुक्ति वर्ष की घोषणा करके युवाओं को निराश किया है।
जेएसएससी द्वारा जारी चुनावी परीक्षा कैलेंडर में दो तीन माह बाद की संभावित परीक्षा तिथि घोषणा करना चंपई सोरेन सरकार की एक सोची समझी साजिश है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि ये भ्रष्ट सरकार विधानसभा चुनाव तक युवाओं का आक्रोश दबाकर उन्हें गुमराह करना चाहती है। झारखंड में 29 से जोर पकड़ेगा मानसून। राजधानी और आसपास के क्षेत्रों में गुरुवार की शाम झमाझम बारिश हुई। विभिन्न हिस्सों में हुई बारिश ने कई दिनों से उमस की गर्मी झेल रहे शहरवासियों को राहत मिली है। राजधानी के ऊपर बादल छाए हुए हैं और अगले 24 घंटे के दौरान भी बारिश होने का अनुमान है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक रांची समेत पूरे राज्य में 29 जून से मानसून के जोर पकड़ने का अनुमान व्यक्त किया गया। 29 जून से लेकर 1 जुलाई तक राजधानी समेत पूरे राज्य में बारिश होगी। बारिश होने से रांची के तापमान में तीन से चार डिग्री तक की कमी आएगी। बता दें, रांची का अधिकतम तापमान गुरुवार को तैंतीस पॉइंट चार डिग्री और न्यूनतम तापमान पच्चीस पॉइंट दो डिग्री रहा है। एक करोड़ बानवे लाख में फाइनल हुआ जगन्नाथपुर मेले का टेंडर। रांची में हर साल लगने वाले जगन्नाथपुर मेले की टेंडर प्रक्रिया पूरी हो गई है। पटना की कंपनी आरंभ बिजनेस एंड मार्केटिंग ने एक करोड़ बानवे लाख रुपए की सबसे ऊंची बोली लगाकर टेंडर अपने नाम किया है। गुरुवार को जगन्नाथपुर थाना में Ranchi ADM law and order Rajeshwar Nath Alok की मौजूदगी में टेंडर खोला गया। मौके पर जगन्नाथ मंदिर न्यास समिति के अधिकारी और टेंडर डालने वाले लोग मौजूद थे। इस वर्ष रांची के धुरवा में 7 जुलाई से ऐतिहासिक जगन्नाथ मेला लगने वाला है। मंदिर के आसपास इकतालीस पॉइंट दो सात एकड़ भूमि में मेले के लिए पिछले साल की तरह इस साल भी मेले का टेंडर जारी किया गया, जिसमें ग्यारह लोगों ने टेंडर भरा है। तीन लोगों का टेंडर टेक्निकल बिड में सही नहीं होने के कारण रद्द कर दिया गया। बाकी बचे आठ टेंडर में आरंभ बिजनेस एंड मार्केटिंग की एक करोड़ बानवे लाख की सबसे ऊंची फाइनेंशियल बिड थी, जिस कारण इस साल का टेंडर उन्हें मिला है। सुदेश महतो गृह मंत्री अमित शाह से मिले। आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने गुरुवार को दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने राज्य के वर्तमान राजनीतिक हालात सहित अन्य विषयों पर गृह मंत्री के साथ चर्चा की है। आने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए इस मुलाकात को झारखंड के लिए काफ़ी अहम माना जा रहा है। सुदेश कुमार महतो ने मुलाकात को लेकर जानकारी देते हुए कहा है कि लोकप्रिय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में गठित एनडीए की सरकार अपने तीसरे कार्यकाल में भी देश में विकास और सफलता के नए आयाम स्थापित करेगी। रिम्स को चलाने में स्वास्थ्य विभाग नहीं दिखा रहा दिलचस्पी। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ में रिम्स की चिकित्सीय व्यवस्था में सुधार के लिए दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने राज्य के अधिकारियों की कार्यशैली पर सवाल उठाया है। अदालत ने मौखिक कहा है कि प्रतीत होता है कि रिम्स में चलाने में स्वास्थ्य विभाग दिलचस्पी नहीं दिखा रहा है और ब्यूरोक्रेट्स की दखलंदाजी से रिम्स की आधारभूत संरचना बेहतर नहीं हो पा रही।
ऐसे में रिम्स को बंद कर देना चाहिए। अदालत ने नाराजगी जताते हुए शुक्रवार को स्वास्थ्य सचिव, रिम्स निदेशक और Jharkhand भवन निर्माण निगम के एमडी को सशरीर हाजिर होने का निर्देश दिया है। सड़क हादसे में घायल को मदद करने पर सरकार देगी दस हजार रुपये तक की इनाम। Jharkhand सरकार में परिवहन मंत्री दीपक बिरुआ ने बुधवार को विभागीय कार्यों की समीक्षा करते हुए दिशा निर्देश दिया है कि सड़क दुर्घटनाओं में घायलों अथवा हताहतों को तत्काल राहत प्रदान करने के लिए अलग से फंड का प्रबंधन किया जाए। जिला स्तर पर अधिकारी स्वयं घायलों को यह राशि उपलब्ध करा दे और बाकी राशि नियमानुसार मिलता रहेगा। घायलों को अस्पताल पहुंचाने के लिए बनी योजना गुड सेमेरिटन के तहत राजधानी रांची में नया प्रयोग करते हुए इसके तहत लाभुकों को पाँच से लेकर दस हजार रुपये तक की सहायता प्रदान की जाएगी। मंत्री ने कई योजनाओं की भी समीक्षा की है, आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए हैं। सरायकेला में घूस लेते महिला लिपिक गिरफ्तार। सरायकेला में एलआरडीसी कार्यालय में प्रधान लिपिक के प्रभार में कार्यरत महिला कर्मचारी स्वागता नंदा को एसीबी की टीम ने गुरुवार दोपहर रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार करने के बाद उसे अपने साथ जमशेदपुर ले गई। महिला प्रधान लिपिक स्वागता नंदा ने सिंह सोय नामक व्यक्ति के म्यूटेशन फाइल बढ़ाने के काम के एवज में आठ हजार की मांग की थी। इसके बाद मामला एसीबी के पास पहुंचा है। एसीबी के रंग लगे नोट के जाल में महिला फंस गई है। गिरफ्तारी अभियान में एसीबी डीसीपी सुनील चौधरी, महिला एवं पुलिस कर्मचारी मौजूद थे। छापेमारी के दौरान एलआरडीसी कार्यालय में हड़कंप मच गया है। Jharkhand के 31 स्टूडेंट को देश विदेश में मिली नौकरी। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कल्याण गुरुकुल एवं कौशल कॉलेज के 31 छात्र छात्राओं को बृहस्पतिवार को नियुक्ति पत्र सौंपा। इन्हें देश विदेश की कंपनी में नौकरी मिली है। इस अवसर पर सीएम ने छात्रों से कहा है कि घर, परिवार, समाज और राज्य के प्रति अपने दायित्व का निष्ठा से निर्वहन करें। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार Jharkhand के युवाओं के कौशल विकास और रोजगार के लिए कृत संकल्पित है। उन्होंने नियुक्ति पत्र पाने वाले छात्र छात्राओं से कहा है कि अपनी सफलता दूसरे युवाओं को भी आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी। सीएम ने जिस संस्था के स्टूडेंट को नियुक्ति पत्र दिया है उसका संचालन अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के विशेष प्रायोजन वाहिनी के रूप में काम कर रही प्रज्ञा फाउंडेशन करता है। खूंटी से दो उग्रवादी गिरफ्तार। पीएलएफआई के एरिया कमांडर विष्णु मांझी सहित एक अन्य उग्रवादी सामू डोडराय उर्फ फुट्टू को पुलिस ने गिरफ्तार कर गुरुवार को जेल भेज दिया है। दोनों तोरपा थाना क्षेत्र के कुटाम जरिया गांव के रहने वाले हैं। उग्रवादियों के पास से एक देसी कट्टा, तीन कारतूस, पीएलएफआई के चार पर्चे, चोरी की बाइक और पांच मोबाइल फोन भी बरामद किए गए। एसडीपीओ ने बताया कि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि पीएलएफआई के एरिया कमांडर एक अन्य युवक के साथ तरकारा थाना के तेतर टोली के पास एक मोटरसाइकिल से घूम रहे हैं। धन्यवाद।